गुड इवनिंग एवरीवन वेलकम बाक टो आ चैनल मेरा नाम अंच वले चले देख लेते हैं कलके लिए क्या अप्राइज आक्शन हो सकता है और मार्केट के डिरेक्शन में मुग कर सकता है सबसे पहले देख लेते हैं निफ्टी आज निफ्टी में एक गाप उपनिंग फ बाक आज का क्लोजिंग देख लेके फिर से अगर हम लाज का क्लोजिंग भी देखते हैं तो एक बेरिश क्लोजिंग दिया है अगर हम निफ्टी का व का वा आए देखते है तो 2,400 पे अभी ओपनिंग दे जहां पर एक sell-off आये और कहीं न कहीं है जो 22 160 200 के पास जो एक gap है ये gap close करके एक strong support बनाता हुआ रिवर्सल दे सकता है जहां पर हमने अभी देखा कि 22 200 पर एक अच्छा कासा पुट रेटिंग है अगर निफ्टी ऊपर के साइट जाता है फ्लैट खुलके या फिर डिरेक्ली ये जो 22 400 का जो resistance है इसको एक strong momentum के साथ break करता है तो multiple stop losses हीट हो सकते है और एक rally देखने को मिल सकता है जहां पर अगला resistance जो एक round level है प्लस एक जो gap है 22 500 का ये level एक major resistance जैसे behave करेगा अगर इसके उपर जाता है तो कई न कई एक major resistance level 22 600 to 700 के बीच में है जहांसे एक sharp fall नीचे के direction में देखने को मिला था एक sharp panic scenario एक sell off देखने को मिला था तो ये level एक major resistance जैसे behave करेगा अगर अगर निफ्टी इस range में कई एक खुलता है तो फिर से quality देखने को मिल सकता है क्योंकि 22 500 और 400 एक resistance लेवल से तो एक फिर से sell off आने आ सकता है या फिर अगर by momentum आता भी है तो 22 500 में क्योंकि एक strong resistance available है तो इसी range में एक sideways market बन सकता है अगर हम बैंग निफ्टी के तरफ देखते है तो बैंग निफ्टी में भी एक sell off आया था एक strong sell off आया था और जब निफ्टी ने एक reversal भी दिया था ये नहीं reverse कर पाया जहाँ पर gap बैंग निफ्टी में भी एक बेरिश scenario देखने को मिल रहा है अगर डाउनसाइड देखते तो 47 500 और 47 000 पर डाइरेक्ली एक पुट रेटिंग देखने को मिल रहा है और अगर हम चार्ट पर वापस आते है तो बैंग निफ्टी में जो आजका रेंज बाउंड रेंज है ये रेंज पूरा वालटाइल रेंज हो जाएगा बैंग निफ्टी के लिए जहाँ पर अगर इसके अंदर खुलता है तो जिस पुट राइटिंग देखने को मिला था ये लवली एक मेजर सपोर्ट लवल की तरह काम कर सकता है अगर इसकी नीचे भी आता है तो यह जो पूरा रैली में बायर्स थे इनके एसल हंट हो सकते है और कई न कई यह 47,000 एक मेजर सपोर्ट लवल की तरह बन जाएगा जाएग के पास यह लवल एक मेजर रिजिस्टेंश लवल के जैसे बहुट करेगा अगर इसके उपर भी जाता है तो जो 48,500 का रौन लवल यह एक मेजर रिजिस्टेंश जैसे बहुट करेगा क्योंकि यह गैप भी है इस लवल पर जो क्लोज करके फिर से एक रिवर्सल दे सकता है Thank you.